Ukraine और रूस के बीच चल रहे युद्ध का छठा दिन है। रूसी सेना लगातार यूक्रेन की राजधानी कीव पर बमबारी कर रही है। अब कीव पर रूसी सेना मिसाइलों से भी हमले करने लगी है। वहीं जंग में एक भारतीय छात्र की भी मौत हो गई है। वहीं हमले के बाद लगभग 400 बिहार के छात्र और छात्राएं वहां फंसे हुए हैं, जो यूक्रेन में मेडिकल की पढ़ाई कर रहे थे। उसी में Saharsa बस्ती के मीर आलम की पुत्री अथाका खुर्शीद है, जो फर्स्ट ईयर MBBS में उजुल मेडिकल नेशनल यूनिवर्सिटी में एडमिशन ली थी, लेकिन हमले के बाद काफ़ी सहमी हुई थी। उसने बताया कि जब 24 फरवरी को रशिया ने यूक्रेन पर पहला हमला किया तो हम लोगों का उस दिन एग्जाम का दिन था। हम लोग काफ़ी डरे सहमे थे, क्योंकि रूस के द्वारा लगातार यूक्रेन पर हमला किया जा रहा था। हम लोगों ने किसी तरह अपनी जान बचाकर बनकर इलाके के शरण ली। उसके बाद हमारे माता पिता काफ़ी परेशान थे।
उनने बोला कि ये वेस्टर्न साइड है, ये रशिया के बिल्कुल ऑपोजिट आता है। ईस्टर्न साइड पे हमला हो चुका था काफ़ी से, दो स्टेट्स रशिया उस टाइम तक कैप्चर कर चुकी थी जब हम यहीं आए थे। तो मेरे का पेरेंट्स भी वरीड हो गए थे, उन्होंने कॉलेज को कांटेक्ट किया एंड ऑब्वियसली हमारे हॉस्टल को कांटेक्ट किया। सो फिर इंडियन एम्बेसी को हमारा कॉल आया कि हमने इंडियन एम्बेसी से कांटेक्ट किया। तो इन सब जब चीज़ों के बाद इंडियन एम्बेसी ने हमें इवैक्यूएट कराया उधर से। तो फिर हम बस से 20 मिनट्स में like for around half an hour में हमने हंगरी बॉर्डर क्रॉस किया। In just like packing for like 2-3 books and laptop, we get up and everyone, like we were 400 students in 5 buses and we just went off for the Hungary border. फिर हंगरी के जो बुदापेस्ट है ना, उसका कैपिटल बुदापेस्ट से हमारी एयर इंडिया की फ्लाइट से हमें इन IGI airport लाया गया था। So this was all what the. लेकिन मेरा मानना यह है कि भारत सरकार अभी भी वो बच्चे जो खारकीव में है, जो कीव में है, विनीत्सिया में है, बंकर्स में है, भूखे हैं, पानी नहीं उनको मिल रही, वो खाने के लिए 3 बच्चों की डेथ भी हो गई है इस चीज़ में लेकर के। 14 स्टूडेंट्स एंड 3 इंडियन स्टूडेंट्स की डेथ हो चुकी है अभी तक। ये न्यूज़ वाले अभी नहीं लाइव कर रहे हैं, but I think government and Indians should know that 3 students, Indian students have been died who were doing medicine in Kiev National Medical University, which is over there in Kiev itself. And Kharkiv के कुछ बच्चे काफ़ी को चिलिंग अटैक्स आ चुकी हैं, जो बंकर्स में हैं, जो भूखे प्यासे हैं। So I appeal Indian government to do that, and thanks a lot Indian government and Indian embassy to reach me out of my home and near my parents, and I am very lucky to have.
You have paid any cost?
Yeah, I paid $50 for that.
Where?
I paid $50 in Ukraine itself, in the western side, western border of Hungary.
After that you have not pay any rupees?
No, I didn't pay any rupees. Indian government didn't cost me anything. The actual cost which I paid to it was the Ukraine itself. I didn't pay it to India.
What you have think about India government?
Indian government, I really thank Indian government to reach me out of my family, and really I'm literally very helpful to Indian embassy who actually were in contact with us for like 3 days. It was the 3-day journey and very suffocating journey, but itself Indian government is the best, to be honest.
After reach Saharsa, how your parents feel?
Oh, they are very happy, and I'm very lucky to have the Bihar government and Indian government. I'm literally very thankful to them.
वहीं उनके छोटे भाई मार्च ने बताया कि जब से रशिया द्वारा यूक्रेन पर हमले की सूचना मिली है तब से हम लोग परेशान हैं और बहन से हम लोग बातचीत कर रहे हैं और वहां के माहौल को जान रहे थे। हम लोग भारत सरकार के शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमारी मदद व अन्य भारतीयों को वापस लाया। इधर जिलाधिकारी आनंद शर्मा और एसपी लिपि सिंह यूक्रेन में फंसी छात्रा से मिलने उनके घर पहुंचे, जहां छात्रा से मुलाकात की और जानकारी हासिल की। इधर जिलाधिकारी आनंद शर्मा ने बताया कि Saharsa के कुल 9 छात्र यूक्रेन में फंसे हुए थे, जिसमें एक छात्रा अपने घर सही सलामत पहुंच चुकी है। वहीं 8 लोग अभी भी यूक्रेन में फंसे हैं, जिसको लेकर अधिकारियों से लगातार बातचीत की जा रही है।
जी, Saharsa जिला से टोटल 9 लोगों का रिपोर्ट हमें है अभी जो हमारे पास है। 8 का डिटेल अभी आधी घंटा पहले और आया है, जिसमें से अतका लौट के आ गई हैं। बाकी लोगों के पीछे हम लोग लगातार ट्रैक कर रहे हैं, 8 बच्चों को और देख रहे हैं, जिसमें से कुछ रोमानिया बॉर्डर पे हैं, कुछ पोलैंड के बॉर्डर पे हैं। वहाँ पे इंडियन फॉरेन सर्विस के ऑफिसर्स हैं, उनसे हम लोग लगातार बात कर रहे हैं। भारत सरकार की तरफ से जो है, एम्बेसी की तरफ से वहाँ पे कोऑर्डिनेशन चल रहा है। बिहार सरकार लगातार एकदम एक एक बिंदुओं के ऊपर नज़र गड़ा के रखी हुई है। जो भी हमारे बिहार के लोग वहाँ से लौट के आ रहे हैं, दिल्ली से या मुंबई से free of cost air ticket भी बिहार सरकार ने अनाउंस कर दिया है कि फ्री ऑफ कॉस्ट हम लोग बिहार लेके आएंगे, चाहे पटना एयरपोर्ट, चाहे दरभंगा एयरपोर्ट, चाहे बागडोगरा एयरपोर्ट, जहां पे भी सहूलियत हो वहां पे हम लोग लेके आएंगे। उसके बाद अगर पटना एयरपोर्ट से गाड़ी की समस्या है तो भी बिहार सरकार गाड़ी का भी अरेंजमेंट करेगी और पटना एयरपोर्ट, दरभंगा एयरपोर्ट, जहां से भी उनके घर तक गाड़ी से हम लोग पहुंचाएंगे। लगातार एक एक बिंदुओं के ऊपर हम लोगों की नज़र बनी हुई है और हम लोग कामना करते हैं कि सभी बच्चे एकदम सलामत अच्छे तरीके से अपने घर लौट के आ जाएं और सरकार पूरी तत्पर है अपनी एक एक बिंदुओं पे सभी लोगों की मदद करने के लिए।
फिलहाल bolta bihar में अभी के लिए इतना ही। आपको ये रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लीजिए, और आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को फॉलो करना ना भूलें।